Hello friends, welcome to Jyoti's kitchen. Friends, आज हम पालक से ऐसी रेसिपी बनाएँगे जो पनीर को भी टक्कर दे दे। जिसे पालक खाना नहीं पसंद होगा वो भी ये सब्ज़ी बहुत ही मन से खाएगा। बच्चे हों या बड़े, सभी को ये सब्ज़ी बहुत ही पसंद आएगी, सभी इसे मांग कर खाएँगे। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 200 ग्राम के करीब पालक लिया है, जिसे मैंने अच्छे से धुल लिया है। और यहाँ पे मैंने कढ़ाई में दो गिलास के लगभग पानी को बॉयल होने के लिए रखा था। तो जब पानी अच्छे से बॉयल होने लगे तो हम इसमें पालक को डाल देंगे और हाई फ्लेम पे इसे बॉयल कर लेंगे। तो लगभग डेढ़ से दो मिनट हम इसे बॉयल करेंगे। तो आप देख सकते हैं अब ये बॉयल हो गया है। इस स्टेज पे हम गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और इसे पानी से छान करके अलग निकालेंगे। तो यहाँ पे मैं सारे पालक को पानी से अलग कर ली हूँ। अब हम इसे दूसरे किसी प्लेट में निकाल करके ठंडा करने के लिए रखेंगे और जब ठंडा हो जाएगा तो एक ग्राइंडिंग जार लेंगे और उसमें ये बॉयल पालक डालेंगे ग्राइंड करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने पालक का अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लिया है। ये देखिए एकदम बारीक हमें इसे ग्राइंड करना है। अब हम एक बाउल लेंगे और उसमें तीन चौथाई पालक निकाल लेंगे और बाकी एक चौथाई पालक जो बचा है उसे इसी ग्राइंडिंग जार में ही रहने देंगे और इसमें डालेंगे एक बड़ा टमाटर रफली चॉप किया हुआ, कुछ लहसुन की कलियाँ और दो इंच के लगभग अदरक, दो मीडियम साइज़ की हरी मिर्च। अब हम इसे भी ग्राइंड कर लेंगे। तो मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। इसे हम ग्रेवी के लिए यूज़ करने वाले हैं फ्रेंड्स। तो अब हमने जो बाउल में पालक का पेस्ट निकाला है उसमें डालेंगे बेसन। मैंने यहाँ पे तीन बड़े चम्मच बेसन लिए हैं और इसको फेंटना शुरू किया है। तो हम इसे लगातार तीन से चार मिनट अच्छे से फेंट लेंगे। बढ़िया से इसे गाढ़ा बैटर बनाएँगे। हमें इसे पतला नहीं रखना है। अगर हमें ज़रा सा भी लगे ये पतला है तो इसमें बेसन और ऐड करेंगे। यहाँ पे मुझे थोड़ा पतला लगा है तो मैंने एक बड़ा चम्मच बेसन फिर से यूज़ किया है। और अब देखिए ये गाढ़ा हो गया है और मैंने इसे चार मिनट अच्छे से फेंट लिया है। तो अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। मैंने यहाँ पे दो से तीन पिंच के लगभग नमक मिलाया है, क्योंकि आगे अभी हम लोग और नमक का यूज़ करेंगे। दूसरी तरफ अब हम कढ़ाई में तेल को गरम करेंगे और उसमें डालेंगे कुछ दालचीनी के टुकड़े, एक बड़ी इलायची थोड़ा सा तोड़ के, इसके साथ ही एक छोटा चम्मच जीरा और दो पिंच हींग। इसे अच्छे से चटकने देंगे। तब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और इसके साथ ही एक छोटा चम्मच देंगी लाल मिर्च।
एकदम लो फ्लेम पे हम इसे कुछ सेकेंड भुनने देंगे और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक प्याज। मैंने यहाँ पे एक बड़ी प्याज को चॉप करके रखा था, उसे डाला है। अब इन्हें हम कुछ सेकंड तक चला करके भुनेंगे। तो इन्हें भुनते हुए 20 से 25 सेकंड हो गए हैं। अब हमने जो ग्राइंडिंग जार में पेस्ट बनाया था टमाटर, मिर्च, अदरक, लहसुन का, उसे इसमें मिला लेंगे। और मिलाने के बाद गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे। दूसरी तरफ जो हमने बेसन और पालक का पेस्ट बना के रखा है उसे एक प्लेट में निकाल लेंगे, प्लेट को ऑयली करके। अब हमने जो कढ़ाई में मसाले रखे हैं पकने के लिए, उसके बीच में रखेंगे एक छोटी कटोरी और उसके ऊपर ये पेस्ट रखेंगे पालक और बेसन वाला। तो फ्रेंड्स, हम इसे अलग से भी स्टीम कर सकते हैं, लेकिन ऐसे हमारा काम और आसान हो जाएगा। नीचे से मसाले पक जाएंगे और ऊपर ये देखिए हमारा बैटर भी अच्छे से स्टीम हो गया है। तो इस प्रोसेस पे सात से आठ मिनट लगते हैं लो फ्लेम पे। तो मैंने यहाँ पे प्लेट को निकाल लिया है। इसके साथ ही जो कटोरी रखी थी उसे भी हटा करके इसे अच्छे से मिलाएंगे और इसमें अब डालेंगे नमक। मैंने यहाँ पे एक छोटा चम्मच नमक मिलाया है। तो मसाले हमारे अच्छे से पक गए हैं। हम इसमें अब पानी मिलाएंगे। तो लगभग डेढ़ गिलास मैंने यहाँ पे पानी मिलाया है। उसी ग्राइंडिंग जार में पानी लिया है मैंने। और ऊपर से मैं यहाँ पे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला मिला रही हूँ। अब हम इसे ढक देंगे एक बॉयल आने तक। और यहाँ दूसरी तरफ मैंने जो पेस्ट को स्टीम किया था उसे ठंडा एकदम कर लिया है और काटना शुरू कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, आप मन चाहे शेप में बड़ा या छोटा काट सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे काटने से पहले ये एकदम अच्छे से ठंडा हो गया रहे, तभी हमारा जो इसका टुकड़ा है आसानी से निकलेगा। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना अच्छा निकल रहा है इसका टुकड़ा पालक का, एकदम सॉफ्ट स्पंजी है ये। यहाँ पे मैंने सारे पीसेस को निकाल लिए हैं, एकदम पनीर की तरह ये दिख रहे हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने जो पानी डाल के पकाया था ग्रेवी को, वो अच्छे से बॉयल आ गया है, पक गया है। तो हम इसमें पालक के जो टुकड़े हैं उसे डाल देंगे और लो फ्लेम पे एक से डेढ़ मिनट फिर से पका लेंगे ढक करके। तो डेढ़ मिनट जब हो जाएगा तो गैस का फ्लेम हमें ऑफ़ करना है और इसमें तड़का लगा लेना है। तो तड़के के लिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच घी को अच्छे से गर्म किया है, जिसमें कुछ टुकड़े लहसुन के डाल रही हूँ और आधा छोटा चम्मच मैंने लाल मिर्च भी डाला है। और अब मैंने तड़का लगा लिया। तो यहाँ पे हमारी पालक के स्पेशल सब्जी बनके तैयार है। आप इसे ज़रूर बनाइए फ्रेंड्स, बहुत अच्छी बनेगी। और अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और चैनल पे यदि आप हमारे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके साथ ही बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए, जिससे कि हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे।